Hello friends, welcome back to stock analysis. Stock analysis में हम आज आपके साथ hindustan construction company limited को एनालिसिस करने जा रहे हैं। तो इस कंपनी ने 2009 में बांद्रा बोरीवली सी लिंक प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया एंड 2018 में Bogibeel rail cum road bridge Assam में बनाकर गवर्नमेंट को हैंड ओवर किया। ये आप देख सकते हैं, ये रोड बनाया है। एंड नेक्स्ट जो है इन्होंने बनाया है that is nuclear power plant 2010 में तमिलनाडु में। एंड एंड यहाँ पर 2018 में मेजेंटा लाइन दिल्ली में इन्होंने ये मेट्रो प्रोजेक्ट कंप्लीट किया, जहाँ मैं रहता हूँ इसके जस्ट नज़दीक ही है, राइट, ये मेट्रो लाइन गुजरती है। नाउ यहाँ पे जम्मू कश्मीर में हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट 2012 में कंप्लीट किया। एंड यहाँ पर 2008 में गुजरात में जो है जो स्टेट गवर्नमेंट का कैनल प्रोजेक्ट था वो इन्होंने कंप्लीट किया। तो इतने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ, स्टेट गवर्नमेंट के साथ और ग्रुप ऑफ कंपनी के साथ इन्होंने कंप्लीट किया हुआ है गाइस। सो आपके माइंड में ये होगा कि ये डेफिनेटली, you know, small या फिर you know, like large cap company होगी या फिर मल्टी बैगर बन सकती है। तो गाइस आज हम जो डिस्कस करेंगे आपके साथ ये एक तरह का शॉकिंग और कहा जाए सरप्राइजिंग एनालिसिस होगा। आप जब पूरा एनालिसिस देखेंगे गाइस, राइट, क्योंकि ये सिर्फ बत्तीस रुपए का शेयर है, राइट, और ये मल्टी बैगर बन सकता है फ्यूचर में या नहीं, क्योंकि ये आप देख सकते हैं इतने सारे काम इन्होंने किया हुआ है और ये central state and group of company के प्रोजेक्ट्स इन्होंने किए हुए हैं। तो चलिए देखते हैं आज इस शेयर के एनालिसिस को, लास्ट तक बने रहिएगा एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस, राइट, क्योंकि बहुत कम लोग हैं सब्सक्राइब किए हुए हैं। Please support to subscribe my channel, right guys. So and last में जब आप देखेंगे इस एनालिसिस को तब आपको सरप्राइजिंग होगा कि ये कंपनी में यहाँ पे आप देखेंगे तो आ, मोदी आ, जो आ, लाइक इन आ, जो इनोग्रेट किया है आ, कुछ प्रोजेक्ट्स, उनका भी यहाँ पे क्लिप्स दिया गया है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे पहले स्टार्ट करते हैं कि टोटल नंबर ऑफ लैंड मिला के यहाँ पर 4036 किलोमीटर का हाईवे इन्होंने बनाया है। 60% इंडिया का जितना भी न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है उसका 60% सिर्फ एचसीसी ने कंप्लीट किया है। 395 किलोमीटर का टनल, चाहे वो रेलवे टनल हो सकता है, मेट्रो टनल हो सकता है, हाईवे टनल हो सकता है, ये इन्होंने बनाया है। 26% इंडिया में जितना भी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है उसका 26% सिर्फ एचसीसी ने बनाया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे ऑन गोइंग आप की बात करें तो इन्होंने अभी जो है पाइपलाइन में जो प्रोजेक्ट अभी चल रहा है that is Chennai का मेट्रो प्रोजेक्ट अभी चल रहा है, राइट। और इसके अलावा इंडिया का जो है सबसे बड़ा रेलवे टनल इनको अभी मिला हुआ है, राइट। मुंबई का मेट्रो टनल इनको अभी मिला हुआ है जो कि ऑनगोइंग है, बहुत सारे ऑनगोइंग प्रोजेक्ट है। तो आपको डेफिनेटली लगता होगा इतने सारे प्रोजेक्ट्स हैं और इतने सारे प्रोजेक्ट्स कर चुके हैं, right, state and central government का, तो डेफिनेटली ये मल्टी बैगर बनेगा। बट गाइस चलिए देखते हैं एनालिसिस में, आपको you know दिखा देता हूँ face to face. Okay, so यहाँ पर आप देखेंगे गाइस मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है चार हज़ार आठ सौ सत्तावन करोड़ का है। सरप्राइजिंग होगा। बत्तीस रुपए का शेयर है, इतने सारे प्रोजेक्ट्स कर चुके हैं, राइट। और इनका जो बुक वैल्यू है वो निगेटिव है, एक निगेटिव पॉइंट्स यहाँ पे। अभी तक आपने देखा ये प्रोजेक्ट किया, ये प्रोजेक्ट चल रहा है एंड बहुत सारे अदर्स थिंग्स, बट यहाँ पर बुक वैल्यू इनका निगेटिव है। ओके, सो एक ही निगेटिव है, और भी सारी चीज़ें देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे गाइस, सो इनका प्रॉफिट एंड लॉस देख लेते हैं, कितना कमाते हैं इतने सारे प्रोजेक्ट्स के बाद, ये कितना लाइक you know profit generate कर पाते हैं, तभी तो you know share की वैल्यू भागेगी, राइट, या प्रमोटर्स गेम खेलेगा। तो क्या है इसमें, तो यहाँ पर देखेंगे गाइस, यहाँ पे दस हज़ार, राइट, ये ईयरली है, राइट, ये क्या है ईयरली इनका जो है एक्सपेंसेस एंड रिपोर्ट दिख रहा है। सो नौ हज़ार, फिर आठ हज़ार हुआ, फिर दस हज़ार हुआ, फिर नौ हज़ार हुआ, तो अप्रोक्स नौ दस हज़ार के आसपास ही इनका टोटल जो है सेल हो पा रहा है, राइट। और इसमें एक्सपेंडिचर जो है यहाँ पर, यहाँ पर देखेंगे आठ से नौ हज़ार के आसपास रह रहा है। तो इनका प्रॉफिट जो है ईयरली प्रॉफिट सिर्फ आठ सौ चौवालीस करोड़ का है, ठीक है। यहाँ पे ग्यारह सौ तिहत्तर करोड़ का हुआ, फिर यहाँ पे साढ़े पाँच सौ करोड़। तो इतना बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट कर रहे हैं, तो एक साल में सिर्फ पाँच सौ सतहत्तर करोड़ का, ये तो काफ़ी Penny share like you know छोटे छोटे जो कंपनी है उनकी जो है इतनी प्रॉफिट होती है। तो ओवरऑल ये तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट थी ना, यहाँ पर ओवरऑल की बात करें तो यहाँ पे नुकसान ही है, ईयर बाय ईयर की बात हो रही है। मार्च दो हज़ार इक्कीस का जो फाइनेंशियल रिपोर्ट आया बीस इक्कीस वाला, उसमें आठ सौ सड़सठ करोड़ का नुकसान हुआ इनको, ठीक है, इतने प्रोजेक्ट्स के बाद। एंड चार सौ छियासी करोड़ का इनका दो हज़ार बाईस में इनका you know profit हुआ, फिर तेईस में नब्बे करोड़ का। अभी जो मार्च कंप्लीट होगा उसमें जो रिपोर्ट आएगा वो देखते हैं कितना होगा। तो यहाँ पर नब्बे करोड़ का लास्ट जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें नुकसान हुआ। तो इस फाइनेंशियल ईयर में जो तीन क्वार्टर लाइक you know complete होने वाला है दिसंबर में, तो इसका क्या रिपोर्ट है ये भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे जून 2023 तक का रिपोर्ट आया है, जिसमें कि इनका प्रॉफिट की बात करें तो इस क्वार्टर में मार्च यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जून एंड और सितंबर दो क्वार्टर का यहाँ पे दिया है। तो एक क्वार्टर में बावन करोड़ का इनको फायदा हुआ है, प्लस पॉइंट। और यहाँ पर अभी you know तीन ढाई करोड़ का नुकसान हुआ है इनको। तो ओवरऑल अभी पॉजिटिव में है, राइट। दो क्वार्टर का अगर देखें तो अभी दिसंबर का रिपोर्ट आना है थर्ड क्वार्टर का एंड फोर्थ क्वार्टर, तो अभी देखते हैं दो क्वार्टर का पेंडिंग है। तो अभी तो पॉजिटिव में है कि you know ज़्यादा भी पॉजिटिव में नहीं है, बावन करोड़ कुछ बड़ी बात नहीं होती है, उसमें भी तीन करोड़ का नुकसान हुआ है। तो अभी दो क्वार्टर का रिजल्ट आना बाकी है और जो रिकॉर्ड दिख रहा है उसमें you know कान से कि ये प्रॉफिट बहुत बड़ी प्रॉफिट कमाएगी, नहीं, थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो सकता है अगर दो क्वार्टर में अच्छा रिपोर्ट किया। नाउ बैलेंस शीट की बात करते हैं यहाँ पर, तो बैलेंस शीट में देखेंगे रिजर्व जो इनके पास कैश करेंसी है, तो कैश करेंसी यहाँ पर आप देखेंगे 2020 से फाइनेंशियल ईयर की बात हो रही है, एक हज़ार करोड़, चौदह सौ करोड़, साढ़े चौदह सौ करोड़ एंड नौ सौ छत्तीस करोड़, आठ सौ छियासठ करोड़, आठ सौ सात करोड़, ये निगेटिव में है, ठीक है, ये कैश ये निगेटिव में है, इनके पास कुछ नहीं, ऊपर से कर्जा है, राइट, इतना निगेटिव में है, रिजर्व में भी ये कर्ज में है, रिजर्व का एक पैसा नहीं है, ऊपर से देना है लोगों को, ठीक है। बोरोइंग जो है, कर्जा इनके पास जो फ्रंट देना है इनको, वो चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार, दो हज़ार, पाँच, साढ़े पाँच हज़ार और ढाई हज़ार करोड़ का कर्जा ले रखा हुआ है, लॉन्ग टर्म कर्जा, जिनका ये इंटरेस्ट भरते हैं, you know काफ़ी हाई इनका इंटरेस्ट होता है। अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर इंटरेस्ट जो है ये देखिए एक हज़ार, एक हज़ार, एक हज़ार, एक हज़ार करोड़ का ये इंटरेस्ट काफ़ी भर रहे हैं, ठीक है। और ये तो देना ही है, राइट, अदरवाइज डिफ़ॉल्ट घोषित हो जाएंगे जो भी फाइनेंशियल फर्म है, बैंक है। नाउ इनके पास एसेट्स देखेंगे गाइस, राइट, आपने बैलेंस शीट देख लिया, रिजर्व नहीं है, कर्जा इनके पास है ही, राइट। और यहाँ पर अगर बोलेगा कि ये हमें अमाउंट तुरंत चाहिए तो कहाँ से देंगे, इनके पास रिजर्व ही नहीं है, या कोई नया बिजनेस स्टार्ट करना है, कुछ नया एड ऑन करना है बिजनेस में, तो पैसा ही नहीं है इनके पास, फिर कर्ज लेना पड़ेगा, तो ये चीज़ें हैं। नाउ यहाँ पर देखेंगे गाइस कि फिक्स एसेट्स जो है 2012 में 3232 करोड़ का हुआ करता था, जो कि 2023 में 553 करोड़ का रह गया, ये भी माइनस में गया। तो इन्होंने क्या बेचे हैं, है ना, क्या बेचे हैं, फिक्स एसेट्स मतलब एक लाख से ज़्यादा की वैल्यू वाली जो वस्तु है या इक्विपमेंट है। तो लैंड 55 करोड़ का खरीदा था और ये 36 करोड़ का रह गया है, जितना जो खरीदा था रह गया है, उन्होंने लैंड बेच दिया। बिल्डिंग 702 करोड़ का हुआ करता था, अब 420 करोड़ का हो गया, बिल्डिंग्स भी बेच दिए, ठीक है। प्लांट एंड मशीनरीज, राइट, तो 1688 करोड़ का हुआ करता था, अब 813 करोड़ का रह गया है। तो आप सोच सकते हैं प्लांट एंड मशीनरीज बहुत ही एसेंशियल पार्ट्स होता है किसी भी बिजनेस को बढ़ाने के लिए, क्योंकि प्लांट एंड मशीनरीज टूल्स होते हैं जिसे कि आप काम करते हो। अब वही बेच दिया आपने, तो यहाँ पर जैसे कि टनल बनाने के लिए तो बड़ा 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 लेथ लेथ होता है जिसके टनल बोरिंग मशीन होता है, जिसके थ्रू you know tunnel को बनाया जाता है। तो वो सारे मशीनरीज और भी मशीनरीज होते हैं, वो सारे इन्होंने कुछ ना कुछ तो ज़रूर बेचा है, क्योंकि यहाँ पे देखिए 50% प्लांट एंड मशीनरीज बेच दिए इन्होंने, ठीक है। अब यहाँ पर अगर काम बढ़ता तो प्लांट एंड मशीनरीज और ये बढ़ाते, ठीक है। और ship and vessels, ship vessels जो है ये पाँच करोड़ छः करोड़ का हुआ करता था, एक करोड़ का है, राइट। कंप्यूटर्स चौवालीस करोड़ का हुआ करता था, आठ करोड़ का। ये मैं नहीं बता रहा हूँ, ये इनका बैलेंस शीट बता रहा है गाइस, राइट। और यहाँ पर फर्नीचर एक सौ अड़तीस करोड़ का हुआ करता था, अब बिरानवे करोड़ का है, ठीक है। व्हीकल्स तीन सौ चौरानवे करोड़ का हुआ करता था, चौवन करोड़ का है, ठीक है। अब यहाँ पे इंटेंजिबल एसेट्स जो है सिर्फ सड़सठ करोड़ का रह गया है, ठीक है। इंटेंजिबल एसेट्स क्या होता है, जो वर्चुअल करेंसी होती है, लाइक बिटकॉइन या फिर क्रिप्टो करेंसी या कोई सर्विस या कोई यू नो कॉपीराइट का पैसा, काइंड ऑफ थिंग, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। तो ओवरऑल इन्होंने जो इनका कोर यू नो चीज़ें होनी चाहिए फिक्स एसेट्स में, वो भी बहुत हद तक घटा है, राइट। एंड अदर एसेट्स यहाँ पे आठ हज़ार नौ सौ अट्ठासी करोड़ का हुआ करता था, अभी नौ हज़ार छः सौ साठ करोड़ का। इसमें थोड़ा सा ग्रो हुआ है, जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो एक लाख से कम की होती हैं उसमें बढ़ोतरी हुआ है, ठीक है। उसमें भी बढ़ोतरी कहाँ, यहाँ पे देखेंगे तेरह हज़ार, साढ़े तेरह हज़ार, साढ़े बारह हज़ार, अब ये छियानवे सौ साठ हो गया है, तो ये भी घटा ही है लास्ट थ्री, लास्ट फोर, ये फाइव ईयर की बात करें तो, ठीक है। यहाँ फाइव ईयर की, यहाँ पे देखें लास्ट टेन ईयर में भी इनका घटा है अदर एसेट्स, ठीक है। तो यहाँ पर चौदह हज़ार चार सौ तिहत्तर करोड़ का हुआ करता था, अभी दस हज़ार तीन सौ चौंतीस करोड़ का रह गया है। तो गाइज किसी एंगल से नहीं दिखता कि आ, ना रिजर्व है, ना इनके पास कर्जा कम है, कर्जा भी ज़्यादा है और फिक्स एसेट्स भी डाउन है, अदर एसेट्स भी डाउन है। नाउ यहाँ पे बात करेंगे सबसे मज़े की बात इन्वेस्टर्स, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे कैश फ्लो निगेटिव में है, ओके ओके। सो यहाँ पर देखेंगे कैश कन्वर्जन साइकिल निगेटिव में है, ठीक है। और यहाँ पे इन्वेस्टर, अब मज़े की बात है इन्वेस्टर, तो यहाँ पर 2020 में 34% प्रमोटर्स का होल्डिंग था, आज के दिन में सिर्फ साढ़े अठारह परसेंट रह गया है। तो यहाँ पर देखेंगे गाइस जो हिंदकॉन होल्डिंग लिमिटेड चौदह परसेंट का होल्डिंग, साढ़े चौदह परसेंट का होल्डिंग नॉन स्टॉप बनाए हुए है। तो ये है कौन, हिंदकॉन होल्डिंग कंपनी लिमिटेड, ये जो HCC Hindustan corporation, Hindustan construction company का जो चेयरमैन है वही है ये, राइट। एक कंपनी यहाँ पे मैंने इस पर थोड़ा सा रिसर्च किया, ये देखिए हिंदकॉन होल्डिंग लिमिटेड एक होल्डिंग प्रमोटर है, राइट, एक होल्डिंग कंपनी है जो सिर्फ इसको होल्ड करती है, ठीक है। Promoters group companies Hindustan construction company limited 14.28% PAT. तो इसके जो चेयरमैन है यहाँ पे देखेंगे हिंदुस्तान होल्डिंग लिमिटेड कंपनी के डायरेक्टर्स, तो कौन है, अजीत गुलाब चंद चेयरमैन, और अजीत गुलाब चंद चेयरमैन उसके भी हैं हिंदुस्तान कॉपर कंपनी लिमिटेड के भी। यहाँ पे आप देखेंगे, ओके सो ओके।
ये देखिए यहाँ पर, okay so just moment, Ajit Gulabchand chairman and managing director of Hindustan construction company. So guys यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका जो होल्डिंग्स है थ्रू आउट सेम बना हुआ है। एंड अजीत गुलाबचंद पर्सनली भी इन्होंने 0.14% होल्डिंग बनाए हुए हैं, तो मतलब इनका मोनोपोली है, राइट, क्योंकि आर्या कैपिटल मैनेजमेंट का जो होल्डिंग था वो तो जीरो हो गया, राइट। एंड, uh, उसके बाद, uh, हिनकॉन फाइनेंस लिमिटेड जो कि इन्हीं का ग्रुप ऑफ कंपनी का पार्ट है, तो सिर्फ एक पर्सन का होल्डिंग इस कंपनी में एज ए प्रमोटर के तौर पे है, that is chairman of HCC, और किसी का होल्डिंग नहीं है। ये भी उसी का है जिसके डायरेक्टर है। आर्यन, अ, जीरो हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं जीरो हो गया। अ, हिंदुस्तान इसका 4 पॉइंट ये, तो यहाँ पे सोच लीजिए कि ये चौदह चार अट्ठारह एक उन्नीस परसेंट सिर्फ, अ, एक सिंगल पर्सन का होल्डिंग है जो कि चेयरमैन है, राइट, और पर्सनली भी इन्होंने होल्डिंग किया हुआ है, बाकी किसी का होल्डिंग इसमें नहीं है। 0.000 ये सब तो आप कंसीडर नहीं करेंगे। नाउ प्रमोटर्स का होल्डिंग घट रहा है और सिंगल चेयरमैन गया तो खत्म, राइट, अ, मतलब उन्होंने अपना हाथ खींच लिया तो इसमें कोई भी होल्डर नहीं है प्रमोटर्स के तौर पे। एफ आई आई में आप देखेंगे यहाँ पर कितना परसेंट होल्डिंग था, साढ़े, अ, ग्यारह परसेंट, अभी साढ़े पाँच परसेंट खत्म हो गया ये भी। यहाँ पे भी देखेंगे एशियन अपॉर्चुनिटीज, मॉरिशस लिमिटेड का था, राइट, और भी यहाँ पे India, India insights value fund, Vanguard total international stock index fund, इस सब का होल्डिंग मिला के भी 5% होल्डिंग है। और जो इंडियन कंपनी की बात करें, इंडियन इंस्टीट्यूशन, अ, इन्वेस्टमेंट का, तो यहाँ पर देखेंगे H D F C, trustees corporation limited का है, अ, पंजाब नेशनल बैंक का है। तो ये सबसे यहाँ पर एस बी आई का नहीं है, अभी पहले हुआ करता था, सब बैंक्स का ही है, ठीक है। एक्सिस बैंक का ख़त्म हो गया, स्टेट बैंक का ख़त्म हो गया, बाकी सब H, H D F C bank सबका थोड़ा थोड़ा है। तो अभी साढ़े नौ परसेंट, पहले अठारह परसेंट हुआ करता था, नौ परसेंट हो गया। तो पब्लिक का होल्डिंग पैंतीस परसेंट से साढ़े छियासठ परसेंट हो गया है। पहले 2020 में ढाई लाख जो है शेयर होल्डर्स थे, आज के दिन में पौने चार लाख शेयर होल्डर्स हैं। तो आप ये सोचिए कि प्रमोटर्स अपना होल्डिंग, अ, you know down कर रहे हैं, 50% कम हो गया है। एफ आई आई 50% कर दिया है, डी I I holding 50% हो गया है। ऐसा नहीं कि इन्होंने सडन किया है, कंसिस्टेंटली इन्होंने you know down किया है। तो इनको पता है अगर थोड़ा बहुत अप डाउन होता तो चलिए, कंसिस्टेंटली इन्होंने डाउन किया है होल्डिंग, और पब्लिक जो है इसमें ट्रैप होती जा रही है, राइट। सो ये चीज़ें हैं गाइस, इसमें आप देखेंगे, आ, इसमें भी बहुत बड़े इंडिविजुअल्स के होल्डिंग्स होंगे। यहाँ पे देखिए इंडिविजुअल्स, मार्केट कैपिटलाइजेशन, चेतन, अ, जयंतलाल, तो इन सब का यहाँ पर होल्डिंग, अ, जो कि, अ, गेम खेल सकते हैं छोटे-छोटे जो इन्वेस्टर्स हैं। तो यहाँ पर आप एनालिसिस कर सकते हैं कि बड़े-बड़े प्रोजेक्ट, अ, जो वेबसाइट पे दिख रहे हैं, ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं, तो लेकिन fundamental को क्या हुआ, है ना। ये जैसे कि हम जैसे इन्वेस्टर्स हैं इसको देखेंगे या इतने सारे प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, इन्होंने, अ, प्राइम मिनिस्टर का और यू नो यहाँ पे आप देखेंगे तो वर्ल्ड, अ, इकोनॉमिक फोरम का इन्होंने यू नो पार्टिसिपेशन किया, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में इन्होंने पार्टिसिपेट किया। तो ये सारे जो आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारे अवार्ड्स दिखाएंगे, ये सारे चीज़ें आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि यस इसमें होल्डिंग करना चाहिए फ्यूचर में, यू नो, अ, अपकमिंग टाइम में जल्दी ही हमको यू नो इसमें बहुत सारा, अ, पैसा मिल सकता है, मल्टीबैगर बन सकता है, बट इसमें रिस्क है, राइट। क्योंकि अब लाइक मेरा सोर्स यही है जो आपने भी एनालिसिस किया, इसमें सिर्फ यही दिख रहा है कि, अ, जैसे हम हैं उसी तरह यहाँ पर इन, अ, promoters, F I Is, D I Is, ये भी पैसा कमाना चाहते हैं, बट इनको इस पे, अ, ट्रस्ट नहीं है। अगर ट्रस्ट होता तो अपना होल्डिंग या तो बनाए रखते या फिर ये, अ, यू नो बढ़ाते, बट यहाँ पर गिराया है। क्यों गिराया है, है ना? प्रोजेक्ट्स तो हैं, उनको भी दिख रहा है प्रोजेक्ट्स ये, ये आ रहे हैं, बट ये क्यों गिरा रहे हैं? तो ये एक परसेंट ये डाउट यहाँ पे जो है बहुत बड़ा डाउट इसी में जाता है। Decreasing number of holders in terms of F I Is, D I Is, promoters, right, सिर्फ पब्लिक बढ़ा रहे हैं। तो यहाँ पे सजग रहने की ज़रूरत है गाइस। मैं यहाँ पर अभी इसको होल्डिंग का यू नो सजेशन नहीं दूंगा, आ, या बाय का सजेशन नहीं दूंगा, अपने रिस्क पे आप कर सकते हैं, राइट। बट बीच में कोई भी, अ, लाइक यू नो स्टॉक है वो कभी भी high and long you know jump मार सकता है, ये कभी भी डूब सकता है, ये से मार्केट में कोई कुछ नहीं कह सकता। बट ये प्रमोटर्स गेम खेलते हैं या कोई न्यूज आता है तो सडन ऊपर नीचे आ जाता है, राइट। तो ये चीज़ें हैं। तो अभी इरेडा का जैसे था तो मैंने कुछ दिन पहले उसका एनालिसिस किया, बहुत भाग रही थी, तो मैंने बोला कि नीचे जाएगी तो वो गिरी अभी, अ, तो आप देख सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं, तो आप अपने, अ, यू नो, अ, लाइक टेक पे अपना इसमें होल्डिंग बना सकते हैं या फिर वेट कर सकते हैं। Okay guys, so thank you so much. I hope आपको ये एनालिसिस पसंद आया, आया होगा। सो आप शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, मिलते हैं नए एनालिसिस के साथ। Thank you guys.